बिहार में दिन प्रतिदिन कोरोना के नए वेरिएंट के मामले सामने आ रहे हैं। इसको देखते हुए बिहार के सभी स्कूल कॉलेज धीरे धीरे बंद हो रहे हैं। इन सभी उत्पन्न परिस्थितियों में बिहार बोर्ड के सभी परीक्षार्थियों के मन में कुछ प्रश्न उत्पन्न हो रहा है कि क्या बिहार बोर्ड जो परीक्षा का डेट अनाउंसमेंट किया है कि फरवरी में मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा 2022 होगा, क्या उसकी तिथि आगे बढ़ सकता है, क्या आपका एग्जाम रद्द भी हो सकता है, उसके साथ साथ क्या इस साल home centre rahega. और एक प्रश्न है कि क्या सभी विद्यार्थियों को अगर परीक्षा होगा तो कोरोना के इस खतरे के बीच में क्योंकि पढ़ाई नहीं हो पाया तो क्या सभी को ग्रेस अंक देकर पास कर दिया जाएगा। तो आपके मन में जो तीन चार प्रश्न उत्पन्न हो रहा है, इन सभी प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में आपको बिल्कुल बिहार बोर्ड के ऑफिशियल सोर्स के आधार पर मिलेगा। सबसे पहला प्रश्न जो आप लोग के तरफ से प्राप्त हो रहा है कि Kya home centre rahega. सबसे पहले आपको यह समझना है कि आखिर में होम सेंटर का मतलब क्या होता है। कि होम सेंटर कहने का तात्पर्य इतना ही होता है कि जिस स्कूल कॉलेज में, जिस प्लस टू विद्यालय या महाविद्यालय में आपका नामांकन है, उसी स्कूल कॉलेज में जैसे आपका सेंटअप एग्जाम हुआ उसी स्कूल कॉलेज में आपका सेंटर रहेगा, तो उसे ही हम लोग बोलते हैं होम सेंटर। तो देखिए होम सेंटर आपके बोर्ड एग्जाम का नहीं रहेगा, लेकिन बिहार बोर्ड सेंटर में थोड़ा सा बदलाव किया है। 10 से 20 जनवरी तक स्कूल में आपके इंटर का प्रैक्टिकल परीक्षा का आयोजन होने जा रहा है, जिसके लिए बिहार बोर्ड एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। और उसके साथ साथ जो मैट्रिक का प्रैक्टिकल परीक्षा आपके 20 से 22 जनवरी तक चलेगा, तो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम का होम सेंटर रहेगा। यहाँ पे देखिए हर जगह जानकारी दिया गया कि इंटरमीडिएट होम सेंटर पर होगी प्रायोगिक परीक्षा, अर्थात कि यहाँ पे पूरा डिटेल में जानकारी दिया जा रहा है कि जो मैट्रिक और इंटर का प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हो रहा है 10 से 22 जनवरी तक चलेगा। 10 से 20 जनवरी तक इंटरमीडिएट का प्रैक्टिकल, 20 से 22 जनवरी तक मैट्रिक का प्रैक्टिकल, उसका सभी जो भी तैयारी होता है वो बिहार बोर्ड तैयारी पूर्ण करके आपके स्कूल कॉलेज में जो जो उसमें परीक्षा सामग्री लगेगा वो सभी भेज दिया है। तो आपको यहाँ से क्लियर समझना है कि आपका जो प्रायोगिक परीक्षा होगा, अर्थात कि जो प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2022 जनवरी मंथ में ही होने जा रहा है, तो इसका सेंटर आपका देखिए यहाँ पे लिखा गया होम सेंटर रहेगा। सिर्फ प्रैक्टिकल परीक्षा का जो आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा उसका सेंटर आपका बोर्ड जैसे हर साल एग्जाम होता है दूसरे स्कूल कॉलेज में ही, लेकिन आपके जिला में ही सेंटर दिया जाएगा, आपके जिला से बाहर आपका सेंटर नहीं होगा। और उसके साथ साथ बिहार बोर्ड ये भी सुनिश्चित कर रहा है कि जिस तरह इंटर का प्रायोगिक परीक्षा का सेंटर आपके होम सेंटर है, तो इस साल का जो बोर्ड एग्जाम होगा वो आपके मिनिमम अर्थात कि मिनिमम डिस्टेंस पे आपके स्कूल कॉलेज से आपके घर से जो मिनिमम डिस्टेंस पे जो सेंटर होगा उसी पे आपका एग्जाम सेंटर बोर्ड एग्जाम सैद्धांतिक परीक्षा का दिया जाएगा। उम्मीद करता हूं पहले प्रश्न का जवाब आपको मिल चुका है कि सिर्फ प्रैक्टिकल एग्जाम का होम सेंटर बनाया गया है, फाइनल बोर्ड एग्जाम का होम सेंटर नहीं रहेगा। दूसरा है कि क्या परीक्षा की तिथि आगे बढ़ेगा, तो ये प्रश्न तो आपके मन से बिल्कुल निकाल देना है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम का सामग्री आपके स्कूल में आ चुका है। यहां तक कि बोर्ड परीक्षा जो 2022 का आपका 1 फरवरी से इंटर का और 17 फरवरी से मैट्रिक का हो रहा है, उसके लिए बिहार बोर्ड कॉपी प्रश्न पत्र और अटेंडेंस शीट सभी तैयार कर चुका है। तो एक दिन भी अब तिथि में बदलाव नहीं होगा, क्योंकि आपके एग्जाम सेंटर की भी सभी तैयारी पूर्ण कर दिया है बिहार बोर्ड। नेक्स्ट प्रश्न है कि क्या बोर्ड एग्जाम रद्द हो जाएगा, तो जब डेट नहीं बढ़ेगा तो रद्द होने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि सभी बोर्ड भले ही एग्जाम ले या न ले, देखिए इस साल तो कोविड का मामला बिल्कुल कम है, जिस साल खूब पीक पे था कोविड, अपने सबसे उच्चतम मामला आ रहा था, उस समय भी बिहार बोर्ड बिल्कुल समय पे परीक्षा लेकर इतिहास रच दिया था। तो बिहार बोर्ड को इतिहास रचना है तो इस साल भी एग्जाम किसी भी परिस्थिति में रद्द नहीं होगा। अब अगला काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ठीक है हम परीक्षा तो देंगे, तो क्या अगर हम एक दो विषय में फेल करते हैं तो बिहार बोर्ड हमें ग्रेस अंक देकर पास कर देगा? ये प्रश्न अभी आपके मन में नहीं आना चाहिए, क्योंकि अभी आपके पास पूरा एक मंथ समय है। पूरा कितना मंथ आपके पास समय है? एक मंथ। अगर आप इंटरमीडिएट के छात्र हैं तो, अगर आप मैट्रिक के छात्र हैं तो आपके पास एक मंथ से भी पांच दस दिन ज्यादा समय है। तो इस समय ये सब सोचना कि मैं नहीं पढ़ रहा हूं, मेरा ग्रेस अंक देकर बिहार बोर्ड मुझे पास कर दे, ऐसे देखिए बिहार बोर्ड ग्रेस अंक देता है। अगर आप एक दो विषय में फेल करते हैं तो ग्रेस अंक, लेकिन उसका रिजल्ट बाद में आता है। एक बार आपको फेल का सामना करना पड़ेगा तो दोबारा फिर आप पास होंगे, लेकिन ऐसा परिस्थिति नहीं उत्पन्न होगा। यहां से मेरे बात को ध्यान से समझ लीजिए। देखिए बिहार बोर्ड भले ही आपके पास एग्जाम बिल्कुल समय पर ले रहा है, ये भी सही है, सभी बोर्ड एग्जाम को बाद में लेंगे, लेकिन बिहार बोर्ड सबसे पहले। सभी बोर्ड सिलेबस कम करते हैं, बिहार बोर्ड नहीं किया है। लेकिन एक और सच्चाई आपको बिहार बोर्ड के बारे में समझना है कि बिहार बोर्ड आप पे इतना भी अत्याचार नहीं करता है, आपको दोगुना प्रश्न पूछ रहा है कि आप कोई भी चैप्टर आधा आप सिलेबस का पचास परसेंट मात्र पढ़ लिए हैं तो आपका सौ परसेंट रिजल्ट आएगा, क्योंकि आधा प्रश्न आपको छोड़ देना है। और अगर आप अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं तब भी मेरे बात को ध्यान से समझिएगा, बचे हुए समय में आप सिर्फ पिछले तीन से चार साल का मॉडल पेपर रट जाइए, काफी आपके पास समय है। पिछले चार से पांच साल का क्वेश्चन बैंक और दो साल का सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर मैं आपको कितना पहले से सजेस्ट करता हूं, जो छात्र कुछ नहीं पढ़े हैं वो सिर्फ तीन चार साल का दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक का मॉडल पेपर अगर याद कर जाते हैं और पिछले चार पांच साल का क्वेश्चन बैंक याद कर जाते हैं और दो साल का सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर, तो आप पास नहीं बल्कि आपका प्रथम श्रेणी से अर्थात कि सिक्सटी परसेंट से ज्यादा नंबर यहीं से बिहार बोर्ड पूछेगा, क्योंकि बिहार बोर्ड भी समझता है कि आपका पढ़ाई नहीं हुआ है तो क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा आसान रहता है, आपको आधा प्रश्न छोड़ देना है। तो जो मैंने बताया इतना अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका बिल्कुल शानदार रिजल्ट आ जाएगा और आपको ग्रेस अंक का सहायता नहीं लेना पड़ेगा। उम्मीद करता हूं जो भी ये प्रश्न आपके मन में चल रहा होगा इन सभी प्रश्नों का जवाब आपको मिल चुका है और कोई भी कंफ्यूजन से दूर रहकर आपको अपनी पढ़ाई जारी रखना है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।